पंद्रा और सोला दिसंबर को भारत बैलेस्टिक मिसाइल अगनिफाइट की टेस्टिंग करने जा रहा है मिसाइल की रेंज में चीन का पूरा एरिया होगा लेकिन उससे पहले ही चीन ने हिंद महासागर में जासूसी जहाज यूआन वांग फाइब को पहले से ही उतार दिया है आखिर अगनिफाइब की टेस्टिंग से पहले ही चीन क्यों इतना बाउख लाया है चलिए समझते हैं हाली में भारत ने बैलेस्टिंग मिसाइल अगनिफाइब की टेस्टिंग के लिए नोटल जारी किया यानि जिसके मुतावित बंगाल की खाड़ी के 5,400 कुलिमेटर की रेंज में नो फ्लाइ जोन बनाया गया है इसके साथ ही 5 दिसंबर को चीन अपनी जासूसी जहाज को हिंद महासागर में तैनात कर देता है चीन का यह जहाज इंडोनेसिया के जावा आइस लैंड के आज पास चक्कल लगा रहा है आखिर क्या कारण है कि चीन अगनी 5 मिसाइल के टेस्टिंग से पहले ही इतना घबराया हुआ है अगनी 5 मिसाइल परमान हत्यार के साथ साथ एक टन का पेलोड भी ले जाने में सच्छम है जिसकी रेंज में चीन का पूरा एरिया होगा अगनी 5 के सक्सेस्फुल टेस्टिंग के बाद भारत, हवा, जमीन और पानी तीनों जगहों से चीन पर निसाना बना सकता है चीनी जासूसी जहाज के हर एक हरकत पर भारती ने भी पूरी तरह से नजर रखे हुए है हलाकि भारत की और से अभी तक इसको लेकर कोई वी जानकारी जारी नहीं की गई है देखा जाए तो चीन का अपने जासूसी जहाज को इंडियान ओसियन डीजन यानी आई ओवार में भेजने का मकसर यही है कि वो मिसाइल से जोड़ी सारी खूफिया जानकारी जैसे उसकी स्पीड एक्यूरिसी रेंज को जान सके चीन के अलावा भारत समेथ रूस फ्रांस और अमेरिका के पास मिसाल ट्रेकिंग सिप है भारत ने भी 10 सितंबर 2021 को अपना पहला मिसाल ट्रेकिंग सिप धूबा को लांच किया था अब बात चीन के जासूसी सिप युवांग वांग फाइब की युवांग वांग फाइब सिप को चीन की मेरिट्री आपरेट करती है पराबॉलिक ट्रेकिंग एंटीना और कई सेंसर से लाज सिप स्पेस और सेटिलाइट को ट्रेकिंग कर जानकारी हंसिल करता है चीन के पास इस तरह के चार एक्टिव सिप हैं इस जहाज के एर डिफेंस सिस्टम में आते ही मिसाइल और राकेट से जुड़ी हुई सारी जानकारियां मिल जाती है जिससे राकेट और मिसाइल को आसानी से निटिलाइज किया जा सकता है देखा जाय तो चीन अगनी 5 मिसाइल से हर जूड़ी जानकारी पाना चाहेगा लेकिन ये जासूसी जहाज भारत के खूपिया तंत रोल मिसाइलों से जूड़ी जानकारी के लिए भी खतननाख है भारत के डिफेंस से जूड़ी कई खूपिया जानकारी भी चीन को भेश सकत ऐसे वीडियो देखने के लिए बने रहें ता खबरदान नीश के साथ धन्यवाद